chicken korma तो आपने बहुत तरह का खाया होगा, पर ऐसा नहीं खाया होगा। तो सबसे पहले मेंशन किए हुए कुछ साबुत मसालों का पाउडर बना लेंगे। फिर घी में प्याज को गोल्डन ब्राउन करके निकाल लेंगे। फिर उसी ऑयल में कुछ साबुत मसालों को थोड़ा सा क्रैकल करेंगे। फिर दो खाने के चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट फ्राई करेंगे। डेढ़ किलो चिकन डालेंगे और कलर चेंज होने तक पकाएंगे। साथ ही एक कप दही और फ्राइड अनियन का पेस्ट बना लेंगे। चार टमाटर और पांच हरी मिर्चों का भी पेस्ट बना लेंगे। फिर चिकन में एक चम्मच नमक, डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच जीरा पाउडर डालकर एक दो मिनट इसकी भुनाई करेंगे। फ़ौरन से टमाटर और हरी मिर्चों का पेस्ट डालेंगे और तीन चार मिनट इसकी भुनाई करेंगे। फिर दही और प्याज की पेस्ट डालेंगे और जो शुरू में हमने मसाला तैयार किया था उसे डालेंगे। आधा कप पानी ऐड करेंगे और बिल्कुल हल्की आंच पर इसे बीस मिनट के लिए पकाएंगे। अब कौरमे की खुशबू बढ़ाने के लिए एक खाने का चम्मच किसी भी ब्रांड का आपने कौरमा मसाला ऐड करना है। दो मिनट के लिए दम पर लगा देना है। अब आप इसकी ग्रेवी चेक करें, ये ज़बरदस्त chicken korma तैयार है।